दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको पान के पत्ते के बारे में बताने जारी हूँ पान की हमारे देश में बहुत एहमियत है और लोग खाना खाने के बाद पान का सेवन करते हैं इसे लोग माउथ फ्रेशनर के रूप में भी उपयोग करते हैं लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको पान की कुछ ऐसी health और beauty benefits के बारे में बताने जा रही हूँ जिसके बारे में आप शायद ही जानते होंगे दोस्तो एक्षुली बीटल लिव यानि की पान का पत्ता आपकी बहुत सारी बीमारियों का इलाज है और beauty problems के लिए तो ये राम बार्ण है तो चलिए देखते हैं कि इसके क्या क्या फायदे हैं और किस तरह से आप इसका लाब उठा सकते हैं दोस्तो पान का पहला फायदा ये है कि ये कब्स यानि की constipation में राम बार्ण इलाज का काम करता है क्योंकि इसमें बहुत सारे antioxidants होते हैं और ये antioxidants शरी से free radicals को दूर करने में मदद करते हैं पीट की सारी समस्या पान के पत्ते से ठीक हो जाती है आपको 2-3 पान के पत्ते रात में पानी में भिगो कर रख देना है और अगली सुबह खाले पेट इस पानी को पी लेना है और पत्ते भी चबा चबा कर खा लेना है इससे पुरानी से पुरानी कब्स भी ठीक हो जाती है बहुत सारी लोग कब्स यानि की कॉंस्टिपेशन से परिशान रहते हैं लेकिन उन्हें सही इलाज नहीं मिल पाता तो ये शियर शॉर्ट इलाज है कॉंस्टिपेशन का पान के पत्ते का जो दूसरा लाजवा फायदा है वो ये कि ये खासी में एंटिबायोटिक से भी ज्यादा असर करता है अगर आपके खासी की प्रॉब्लम नहीं जा रही है चाहे कितने भी कफ सिरप पी लिये हो या बहुत सारी दवाया खा चुके हो लेकिन जो कफ है वो जाने का नाम ही नहीं ले रहा खासी जाने का नाम ही नहीं ले रही तो आप पान के पत्ते को चबा ले ये नैश्रल एंटिबायोटिक है इससे आपकी खासी जल्दी चली जाएगी और अगर खासी की वज़े से गले में सूजन आ गई है तो वो भी जल्दी ठीक हो जाएगी जहां पर पान के पत्ते बहुत ज्यादा होते हैं जैसे कि जम्मू कश्मीर में वहां लोग खासी होने पर दवाईयों की जगह पान के पत्तों का ही इस्तिमाल करते हैं और उनकी खासी दूर हो जाती है अगला इलाज है arthritis का जीने सूजन ज्यादा रहती है और जोडों में ज्यादा दर्द रहता है तो पान के पत्ते उनके लिए हैं पान के पत्तों में antiseptic गुण होते हैं और या anti-inflammatory गुणों से भरा हुआ होता है जिनको गठिया या अर्थराइटिस है वो रोज सुबर खाली पेट दो पान के पत्ते चबा चबा कर खाएंगे तो उनकी सूजन दूर हो जाएगी और अगर अर्थराइटिस के वज़र से चलने फिरने में भी प्रॉब्लम है तो वो भी ठीक हो जाएगी इसका जो अगला फाइदा है वो है पीठ दर्द में बहुत सारे लोगों को बैक पेन की प्रॉब्लम रहती है जिसकी वज़र से वो ठीक से उठ भी नहीं बाते तो उनके लिए एक बहतरीन उपाय है कि वो पान के पते से सिकाई करें आप नारियल तेल को गरम करें और इतना गरम करें कि आपकी स्किन उसे सह सकें और फिर उस तेल को पान के पते पर लगा लें और उस गरम पान के पते को आप इफेक्टेट एरिया पर लगाए और सिका अगर आप पान के पत्तों की तेल से भी मसाज करेंगे तो ये भी बहुत फाइदे मंद होता है। और फिर अगर आपको uneven tone की problem है इन सारी problems के लिए आप पान के पत्तों को home remedy के रूप में use कर सकते हैं। पास से छे पान के पत्तों को mixi में अच्छे से पीस लिजिए और उसे निचोड कर उसका रस निकाल लिजिए और उस रस में थोड़ी सी हल्दी मिलाईए और इसे आप अपनी skin पर लगा लिजिए। इस face pack को रोजाना लगाने से आपके मुहां से खत्म हो जाएंगे, allergy खत्म हो जाएगी, uneven skin tone की problem ठीक हो जाएगी, इसके अलावा आप एक और काम कर सकते हैं। आप पान के पत्तों को पानी में उबाल लें और अगर आप उसी पानी से अपने जहरे को धोएंगे तो आपकी skin गोरी भी होगी और साथ ही साथ आपकी skin में glow भी बढ़ जाएगा और इतना ज्यादा बढ़ जाएगा कि आप देखकर खोदी हैरान हो जाएंगे। पान के पत्ते के पानी को अगर आप अपने intimate area को साफ करने के लिए यूज़ करेंगे तो वहाँ पर कभी भी खुजली और रैशिस नहीं होंगे जिनको सफेद पानी की शिकायत रहती है जिसे white discharge या licoria भी कहते हैं तो वो अपने intimate part को पान के पत्ते के पानी से धोले तो ये प्रोब्लम आपकी बहुत जल्दी दूर हो जाएगी इसके लिए आपको बस ये करना है कि साथ से आज पान के पत्तों को पानी में डाल कर उबाल लेना है और उस पानी से आप अपने private area को वाश कीजिए तो आपको बहुत जल्द ही relief मिल जाएगा पुर्शों के लिए भी पान के पत्ते किसी दवाई से कम नहीं है अगर आप अपनी sperm count और quality को बढ़ाना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट पान के पत्तों को चबा कर खाईए आपको बहुत जल्द ही अच्छे नतीजे मिलेंगे अगर आप तनाव और थकान को महसूस कर रहे हैं तो आप पान के पत्तों का उप्योग करिए पान के पत्तों का सेवन मांसिक स्वास्ति को भी बढ़ावा देता है आप तीन से चार पान के पत्तों को पीस कर उसका रस निकाल लीजिए और एक चमच पान के पत्ते के रस में एक चम्मश शहद मिला कर खाएं यह आपके दिमाग के लिए एक टॉनिक का काम करता है अगर दिमागी रूप से तनाव है या थकान है या फिर अगर आपको मैमोरी को बूस्ट करना चाहते है या कॉंसेंट्रेशन को बढ़ाना चाहते हैं तो यह आपके ब्रेन के लिए एक टॉनिक का काम करेगा इसके अलावा पान का पत्ता सिर दर्द को भी दूर करता है जब भी आपको सिर दर्द हो तो आप पान के पत्तों को पीस कर उसके रस को अपने सिर वाले एरिया पर यानि की माथे पर लगा ले आपका सिर दर्द ठीक हो जाएगा इसके अलावा अगर आपको दातों से रिलेटेट कुछ भी प्रॉब्लम होती है या पैरिया है या अगर आपके मसूडों में सूजन रहती है या अगर आपके दातों में खीड़े लग गए है तो आपके लिए पान का पत्ता बहुती ज़्यादा फायदे मन्द है अगर आपके मूँ से बद्बू आती है तो आप पान का पत्ता चबा लिजे आप रोजाना पान के पत्तों को चबाएंगे तो आपके मूँ से बद्बू आना बंद हो जाएगी इसके अलावा अगर आपके मसूडों में सूजन है तो आप पान के पत्तों के पानी से गरारे करें दातों में दर्द है तो भी आप पान के पत्तों को चबा कर खाए या फिर पान के पानी से गरारे करें आपको बहुत ज्यादा फाइदा होगा इसके अंदर anti-bacterial और anti-viral properties होती है जो आपकी oral health को maintain करती है तो देखा आपने कि पान के पत्ते कितने ज़्यादा beneficial होते हैं हम उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपके ज़रूर कामाएगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे ज्यादा से ज़ादा शेयर करें और हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे पेज को फॉलो करें फॉलो कैसे करना है ये आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद